आज की रेमेडी का इस्तेमाल करके आप बेदाग, गोरा, निखरा हुआ, चमकदार और टाइट स्किन का सपना पूरा कर सकते हो, क्योंकि ये विटामिन सी से भरपूर है जो आपके दाग धब्बों को लाइट करेगा। ये एंटीऑक्सीडेंट, एंटी एजिंग से भरपूर है, जिससे हमारी स्किन को ये जवां बनाए रखने में हमारी पूरी हेल्प करेगा। अगर हम इस रेमेडी का इस्तेमाल रेगुलर अपने फेस के ऊपर करेंगे तो झुर्रियाँ और फाइनलेस हमारी स्किन से कोसों दूर रहेंगी, यानी कि आपके चेहरे के ऊपर बुढ़ापा देरी से आएगा, आपकी स्किन लंबे समय तक यंग रह सकती है, जवां रह सकती है। नमस्ते जी, आप सभी का आपके अपने channel beauty with nature by Sunita Saini में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब? I hope आप सब लोग खुश होंगे। तो देरी किए बिना चलते हैं अपनी इस खूबसूरत सी रेमेडी की तरफ। इस रेमेडी को तैयार करने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए आधा चुकंदर, उसको मैंने अच्छे तरीके से धोकर कद्दूकश कर लिया है। हमें यहाँ पर चुकंदर का रस यानी कि बीटरूट का रस चाहिए एक चम्मच के करीब, ठीक है जी। बीटरूट में विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है। अपने इसी गुण की वजह से ये हमारे स्किन के अंदर कोलेजन को बढ़ाने में हमारी हेल्प करता है, जिससे हमारी स्किन लंबे समय तक यंग रह सकती है, ठीक है जी। अब मैं इसमें ऐड करूंगी एक चम्मच हनी यानी कि शहद। शहद हमारी स्किन को नेचुरल तरीके से मॉइस्चराइज़ करेगा। ये हमारे चेहरे के ऊपर एक्ने मुहासों को आने से रोकेगा, क्योंकि इसके अंदर एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ हैं, जिसकी वजह से ये हमारे चेहरे के ऊपर अगर एक्ने मुहासे निकल रहे हैं तो ये उनसे लड़ता है और हमारी स्किन को क्लीन करता है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच के करीब गुलाब जल। गुलाब जल एंटी एजिंग से भरपूर होता है, ये हमारी स्किन को हाइड्रेट करता है, ये हमारे चेहरे के ऊपर रिंकल्स और फाइन लाइंस को नहीं आने देता, ठीक है जी। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच कच्चा दूध। फ्रेंड्स, आपने यहाँ पर कच्चा दूध ही लेना है, उबला हुआ दूध नहीं लेना। कच्चा दूध हमारी स्किन के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। ये हमारी स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करता है, हमारी स्किन को सुपर सॉफ्ट बना देता, मक्खन जैसी कर देता है और इसके साथ साथ हमारे जो पोर्स हैं उनकी गहराई से सफाई करता है और ये भी एंटी एजिंग से भरपूर होता है, ठीक है जी। अब हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। रेमेडी बिल्कुल रेडी है। फ्रेंड्स, अगर आप इस रेमेडी को ऐसे यूज़ नहीं कर सकते तो आप इसमें एक चम्मच के करीब बेसन ऐड कर लीजिए। मैं इसमें कुछ भी ऐड नहीं करूंगी, मैं डायरेक्ट इसी का इस्तेमाल करूंगी। कई लोग इतने लिक्विड को नहीं लगा सकते, बट मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होती, मैं इसको ऐसे ही लगाऊंगी, ठीक है जी। इसको लगाने से पहले हम अपने फेस को साफ़ कर लेते हैं। मैं अपने फेस को साफ़ करने के लिए कच्चा दूध ले रही हूँ। आप भी रेमेडी का इस्तेमाल करने से पहले अपने फेस को साफ़ कर लेना, ठीक है जी।
दूध से फेस को साफ़ करने के बाद मैं इसको पानी से साफ़ नहीं करूँगी क्योंकि मेरे फेस के ऊपर इस समय कुछ भी नहीं लगा था, ना ही मैं बाहर से आई थी, इसीलिए मैं डायरेक्ट ही अपने फेस के ऊपर अपनी रेमेडी यूज़ करूँगी। बट अगर आप बाहर से आए थे या आपके फेस के ऊपर कोई मेकअप लगा था तो, तो आप अपने फेस को कच्चे दूध से साफ़ करने के बाद पानी से भी ज़रूर साफ़ करें, ठीक है जी। अब हम अपनी रेमेडी यूज़ करेंगे। फ्रेंड्स, आपने इससे अपने फेस के ऊपर दो मिनट मसाज करनी है। मसाज करते हुए आपने इस रेमेडी को अपने पूरे फेस के ऊपर लगाना है। मसाज बिल्कुल लाइट हैंड से करनी है, आपने अपनी स्किन को बिल्कुल भी नुकसान नहीं पहुंचाना। फ्रेंड्स, ये रेमेडी इतनी बनकर तैयार हो जाती है कि आप इसको दो से तीन दिन फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है जी। अब हमने इसको बहुत ही ज़्यादा लाइट हैंड से मसाज देनी है। देखिए इस तरीके से आपने फेस के ऊपर जो मसाज करनी है वो उंगलियों की पोरों से करनी है। आप अपनी आंखों के नीचे भी मसाज कीजिए। मसाज देखिए आंखों के नीचे आपने इस फिंगर से करनी है। फ्रेंड, यहाँ पर आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा और पास बने बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब मैं नई वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको बहुत ही आसानी से मिल जाए और आप ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो का बेनिफिट उठा पाएँ। ऑयली स्किन वालों के मन में एक बात ज़रूर आ रही होगी कि हम इस रेमेडी का इस्तेमाल करें या ना करें। बिल्कुल कर सकते हैं आप इस रेमेडी का इस्तेमाल, आपकी स्किन को कोई नुकसान नहीं होगा। आप यूज़ करके देखिए और जब आप इस रेमेडी का इस्तेमाल करने के बाद अपने फेस को वॉश करोगे तो रिज़ल्ट देख के आप बहुत ज़्यादा खुश हो जाओगे। फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि इस रेमेडी का इस्तेमाल हर स्किन टाइप के लोग कर सकते हैं, किसी की स्किन को किसी तरीके का कोई नुकसान नहीं होगा। बट वो लोग ही इसको अवॉइड करें जिसको इस रेमेडी में डाले गए किसी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है, उनकी स्किन को नुकसान हो सकता है, ठीक है जी। फ्रेंड्स, अगर आपको नहीं पता कि इसमें डाले गए सभी इंग्रेडिएंट आपकी स्किन को सूट करेंगे या नहीं करेंगे तो आप इस रेमेडी को बनाइए और यहाँ पर थोड़े से एरिया में लगाकर देख लीजिए, दस मिनट छोड़िए, उसके बाद वॉश कर लीजिए। पर आप इसको ना एक दिन ऐसे ही छोड़ दीजिए और देखिए जहाँ पे आपने इस रेमेडी का इस्तेमाल किया है वहाँ पर रेडनेस तो नहीं आई या ईचिंग तो नहीं हो रही आपको या दाने तो नहीं निकले। अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आई तो इसका मतलब ये रेमेडी आपको सूट करेगी और आप इसका बेधड़क इस्तेमाल कर सकते हो। फ्रेंड्स, होम रेमेडीज़ इस्तेमाल करने के साथ साथ आप अपने नाइट skin care का भी पूरा ध्यान रखा कीजिए, क्योंकि नाइट में हमारी स्किन अपने डैमेज सेल्स को रिपेयर करती है, ठीक है जी। और अगर आप फेस को वॉश करने के बाद कोई क्रीम लगाते हो, चाहे वो एंटी एजिंग की क्रीम हो या विटामिन सी की क्रीम हो या विटामिन ई की क्रीम हो, कोई भी क्रीम हो, आप अगर उसको लगा रहे हो तो आपकी स्किन को बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग बेनिफिट मिलने वाले हैं। देखिए फ्रेंड्स, रेमेडी बिल्कुल स्किन के अंदर चली गई है। अब मैं इसको 10 मिनट ऐसे ही छोड़ूंगी, उसके बाद आपको साफ़ करके दिखाती हूँ। आप इसका रिज़ल्ट देखिए। देखिए फ्रेंड्स, 10 मिनट हो चुके हैं, बट ये रेमेडी बिल्कुल भी ड्राई नहीं हुई, क्योंकि इसके अंदर हमने हनी का इस्तेमाल किया था। अब मैं अपने फेस को साफ़ करके दिखाती हूँ, आप रिज़ल्ट देखिए, बहुत ही खूबसूरत रिज़ल्ट आता है। फ्रेंड्स, आप इस रेमेडी का इस्तेमाल करके घूम फिर सकते हो, क्योंकि ये इतनी ज़्यादा लाइट वेट है कि आपको पता नहीं चलेगा कि आपके फेस के ऊपर कुछ लगा है। आपकी स्किन को घूमने फिरने से कोई नुकसान नहीं होगा। ठीक है जी, देखिए रिज़ल्ट, बहुत ही प्यारा रिज़ल्ट आता है फ्रेंड्स। आप जब तक खुद के ऊपर इस्तेमाल नहीं करोगे तब तक आपको यकीन नहीं होगा। ठीक है जी, देखिए अब मैं अपने फेस को वॉश करके आती हूँ और आपको दिखाती हूँ इसका फाइनल रिज़ल्ट। वाव, अमेजिंग रिज़ल्ट देख सकते हो आप, बहुत ही प्यारा रिज़ल्ट आया है। अब टाइम अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने का। मैं अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए अपनी बनाई क्रीम नहीं, अपना बनाया सीरम ले रही हूँ। आप भी फेस को वॉश करने के बाद अपने फेस के ऊपर चाहे क्रीम लगाइए चाहे सीरम लगाइए, लेकिन कोई ना कोई चीज़ ज़रूर लगाइए ताकि आपने जो फेस पैक लगाया है उसके सारे गुण आपकी स्किन के अंदर लॉक हो पाएँ और आपको इसके रिज़ल्ट अमेजिंग मिलें। तो आप भी इस प्यारी सी अमेजिंग सी रेमेडी को यूज़ करें और अपनी स्किन को खूबसूरत बनाएं, अपने चेहरे के दाग धब्बों को भगाएं। तो फिर मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।